Hey guys, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इसी स्क्रीन गार्ड के बारे में जो कि मैंने परचेस किया है अमेज़ॉन से इन्हीं LG G8X smartphone के लिए, जो कि मैं यहाँ पर इनके ऊपर लगाने वाला हूँ, क्योंकि प्रोटेक्शन भी बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर आपको कोई भी ग्लास वगैरह देखने को नहीं मिलता है इसके स्क्रीन पर। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ये स्क्रीन गार्ड ज़रूर परचेस करें, क्योंकि ये जो स्क्रीन गार्ड है वो चार स्क्रीन अलग-अलग स्क्रीन गार्ड के साथ आते हैं। यानी कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो स्क्रीन गार्ड है वो यहाँ पर, ये जो स्क्रीन गार्ड है वो डुअल डिस्प्ले के साथ यूज़ होगा, यानी कि तीन जो स्क्रीन गार्ड है वो डुअल डिस्प्ले के साथ ही यूज़ हो जाएंगे और एक जो स्क्रीन गार्ड है वो मेरे मेन स्मार्टफोन के साथ यूज़ होगा। तो सारा कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। मैं यहाँ पर करने वाला हूँ इसकी अनबॉक्सिंग, और आप कहेंगे तो मैं आपको वो तरीका भी बता दूंगा कि किस तरीके से ग्लास को लगाया जाता है अपने स्मार्टफोन में। अगर आप वो वीडियो पे चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाता हूं कि क्या कुछ मिलता है बॉक्स के अंदर, और इसको मैंने अमेज़न से परचेस किया है चार सौ रुपये में। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसको जाकर परचेस कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी unboxing. Guys welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं और अनबॉक्सिंग करने वाला हूं इसी प्रोडक्ट को, जो कि है यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर। एक्चुअली में इसके अंदर हमको रखा हुआ मिल जाता है इसी LG smartphone के लिए एक स्क्रीन प्रोटेक्टर, ना कि इस LG smartphone के लिए। बाकी आप इस इस बॉक्स के अंदर हमको यहाँ पर इसके ऊपर भी, साथ ही इस स्क्रीन के लिए भी, साथ ही यहाँ पर हमको इसके फ्रंट और यहाँ पर ये जो बैक है, यानी कि यहाँ पर इस इतने पोर्शन के लिए हमको इसके अंदर स्क्रीन प्रोटेक्टर रखा हुआ देखने को मिल जाता है। फिलहाल इसकी परचेज लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, लेकिन यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि इस बॉक्स के अंदर हमको देखने को क्या मिलता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसको ओपन करके रख लिया है। तो यहाँ पर इसको हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं और हमको यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंटेशन दिया गया है जिसको हम साइड में रख देते हैं। और हमको यहाँ पर सबसे पहले देखने को मिल जाता है एक स्क्रीन प्रोटेक्टर, और हमको यहाँ पर इसकी जो कंपनी के ब्रांडिंग है वो यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर हम एक एक करके सारे स्क्रीन प्रोटेक्टर को देख लेते हैं कि किसका कहाँ पर यूज़ है और इसकी इंस्टॉलेशन कैसे होगी, उसके बारे में आप कहेंगे तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। फिलहाल आप यहाँ पर देख लीजिए कि हमको चार सेक्शन देखने को मिल जाते हैं जो अलग अलग सेक्शन है। आप किसको कहाँ पर इस्तेमाल करेंगे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो आप यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं कि ये हो गया चारों स्क्रीन प्रोटेक्टर। सबसे पहला जो स्क्रीन प्रोटेक्टर है वो है यहाँ पर ये, जो इस LG smartphone के साथ यहाँ पर हमको सबसे पहले फ्रंट में हमको यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये तो हो गया इसका स्क्रीन प्रोटेक्टर। और दूसरा जो स्क्रीन प्रोटेक्टर है वो I think यहाँ पर आप इसको कवर करने के लिए इस्तेमाल में ला सकते हैं।
आई थिंक जी हाँ, ये इसी का स्क्रीन प्रोटेक्टर है। तो इसके, आ, इसको हम काम में ला सकते हैं इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, या आप चाहें तो इसको भी प्रोटेक्ट करने के लिए इसको काम में ला सकते हैं। और ये जो तीसरा है, आई थिंक इसको हमको यहाँ पर बाहर लगाना है। जी हाँ, सॉरी मिस्टेक हो गई मुझसे, ये अंदर की तरफ लगेगा और ये बाहर की तरफ लगेगा जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। और ऑलमोस्ट दोनों की लेंथ जो है वो थोड़ी सी कम ज़्यादा है, तो इसलिए आप इसको बाहर लगाइएगा और इसको अंदर। तो ये हो गया। ये जो चौथा है वो है यहाँ पर ये चौथा स्क्रीन प्रोटेक्टर। तो आ, इसकी जो क्वालिटी आपको देखने को मिलती है वो यहाँ पर आ, ये आप समझ लीजिए कि ये टेम्पर ग्लास नहीं है, ये ब्रेक नहीं होगा इजली और ये मोल्ड हो सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इसको हम यहाँ पर लगाएंगे, यानी कि हम एल जी स्मार्टफोन को यहाँ से इसको कुछ इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। आई थिंक जब यहाँ पर मैं इसको इंस्टॉल कर लूँगा तो आपको बताऊंगा। क्या आप, क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको डेडिकेटेड वीडियो बना कर दूं कि किस तरीके से आप इन सभी को एक एक करके इन सभी में इंस्टॉल कर सकते हैं? अगर आप चाहते हैं तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इसको परचेज़ करना रहेगा तो मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं, जो कि मुझे यहाँ पर चार सौ रुपये का पड़ा है। तो जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, और मिलता हूं मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ। फिर चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा।